हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? I hope आप सभी दोस्तों बहुत ही खुश होंगे क्योंकि Delhi subordinate service selection board की तरफ से पीजीटी, टीजीटी, पीआरटी से जुड़ी हुई सारी नोटिफिकेशन जारी कर दी गई हैं। जी हाँ दोस्तों, जिनका आप काफ़ी दिनों से इंतजार कर रहे थे टीजीटी और पीआरटी पोस्ट कोड के लिए, इन दोनों के ही लिए दोस्तों नया नोटिफिकेशन रिलीज किया गया Delhi subordinate service selection board की तरफ से। और इस भर्ती से जुड़ी हुई सारी लेटेस्ट अपडेट आपके साथ इसी वीडियो में शेयर किया जाएगा। आप वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक जरूर से जरूर देखिएगा। जैसे कि दोस्तों आपको पता होगा कि पीजीटी का पहले ही नोटिफिकेशन रिलीज किया गया था, 24 दिसंबर को ही आ गया था। अब फाइनली पीआरटी पोस्ट कोड के लिए भी नोटिफिकेशन को रिलीज किया गया है और इस वैकेंसी से जुड़ी हुई क्या कितनी पोस्टें जारी की गई हैं, कैटेगरी वाइज साथ क्या सिलेबस है इनके लिए, कितना आपको इसके लिए तैयारी करना पड़ेगा, एज क्राइटेरिया, सिलेक्शन प्रोसेस, कब से फॉर्म भरे जाएंगे, कब तक फॉर्म भरे जाएंगे, सारी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए वीडियो के इन तक बने रहें। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे प्राइमरी टीचर बनने के लिए आपके पास एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या-क्या होने चाहिए, तो देख लें। जो पे मैट्रिक्स लेवल दिया जाएगा पैंतीस हज़ार चार सौ से लेके एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ आपको सैलरी प्रोवाइड कराई जाएगी। और इनकी जो अपर एज लिमिट होती है उस थर्टी ईयर से ऊपर नहीं होनी चाहिए यदि आप पीआरटी के फॉर्म अप्लाई करने जा रहे हैं। और एसेशनल जो क्वालिफिकेशन आपके पास होनी चाहिए तो सीनियर सेकेंडरी यानी दोस्तों आपका बारहवीं क्लास जो होता है पचास परसेंट अंकों के साथ और दो ईयर का डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन होना चाहिए, तब फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यदि आपने बारहवीं और डिप्लोमा नहीं डिप्लोमा नहीं किए हैं तो सीनियर सेकेंडरी के साथ यदि आप बी एल एड फोर ईयर का बैचलर एलिमेंट्री किए हैं तब भी आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं पीआरटी पोस्ट कोड के लिए। इनके अलावा बात करें दोस्तों सीनियर सेकेंडरी के साथ में पचास परसेंट अंकों के साथ स्पेशल एजुकेशन का भी यदि आपने डिप्लोमा किया है तब भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यदि ग्रेजुएशन प्लस बीएड किया तब भी। तो चार कंडीशन है दोस्तों, आपकी चार कंडीशन में यदि आपने एक भी कंडीशन पास की है तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इनके अलावा दोस्तों जो सेकंड बात है आप लोगों के लिए कि सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट जिसको सीटेट बोलते हैं दोस्तों, आपका पेपर नंबर फर्स्ट कंडक्ट जो गवर्नमेंट इंडिया करती है उसको भी आपके पास क्लियर होना चाहिए एंड हिंदी और इंग्लिश का ज्ञान होना चाहिए। तो एक बड़ी खुशखबरी जारी की गई है प्राइमरी टीचर से जुड़ी हुई। नेक्स्ट स्टेप है दोस्तों आपका एज का रिलैक्सेशन जो दिया जाएगा कितनी रहेगी, तो यदि आप एस सी या एस टी कैटेगरी से हैं तो पाँच सालों की छूट, यानी दोस्तों तीस साल अपर एज लिमिट होती है तो पैंतीस साल हो जाएगी आपकी, तब भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं यदि S T S C category से बिलोंग करते हैं। यदि आप ओ बी सी तो हैं तैंतीस साल यानी तीन साल की छूट। वुमेन ऑल कैटेगरी चाहे पीजीटी के लिए हो, टीजीटी लाइब्रेरियन है, पीआरटी पोस्ट के दस सालों की छूट, यानी चालीस साल तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अब ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख लेते हैं दोस्तों जो Delhi subordinate service selection board की तरफ से पीआरटी वैकेंसी जारी की गई हैं। यहाँ पे दोस्तों नोटिफिकेशन में देख लें, अशोक गहलोत अग्रवाल जी हैं जो एमसीडी कमिश्नर Ganesh Bharti IAS gets legal notice जारी की गई है। देख लें, अशोक अग्रवाल जी ने एक रिक्वेशन किया था, देख लें एमसीडी की तरफ से रिक्वेशन किया गया था DSSSB में, और जो एक हज़ार एक सौ सैंतालीस देखें अनफिल्ड पीआरटी वैकेंसी। जी हाँ दोस्तों, वर्ष 2024 में आपकी जो पीआरटी की वैकेंसी है वो एक हज़ार एक सौ सैंतालीस वैकेंसीज लीज की जाएगी DSSSB के द्वारा। तो आप लोगों के लिए एक बड़ी खुशखबरी है दोस्तों, एक लीगल नोटिस जारी की गई है जो अशोक अग्रवाल जी ने इस नोटिस को आगे DSSSB से मांगा था और DSSSB की तरफ से एक हज़ार एक सौ सैंतालीस वैकेंसीज की लीगल नोटिस दी गई है।